नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Tech is Gyan. मेरा नाम है अमित। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों, अगर किसी भी कारण से आपका Kodi TV application work नहीं कर रहा है, इसमें अगर कोई बफरिंग का इशू देखने मिल रहा है या आपको कोई भी ऐसा रीज़न है जिसके कारण Kodi TV application को रीसेट करना है, तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको Kodi TV application को रीसेट करना है या फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट जैसा आप इंस्टॉल करते हैं वैसा करना है, तो आप बिना इसको अनइंस्टॉल किए डायरेक्टली भी कर सकते हैं अपनी स्मार्ट android tv में। उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, Kodi TV application को आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद या तो आप चाहें तो अपनी जो टीवी है उसमें एप्लीकेशन में जहां पे भी आपकी Kodi TV application दिख रही है वहां पे आप जा सकते हैं, या फिर आप सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे जाके अपनी स्मार्ट android tv में जैसे आपकी सेटिंग्स है उस पे आप जाएंगे और नीचे की तरफ ये ऐप्स वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पे जाके और यहाँ से जब आप कोडी को यहाँ पे प्रेस करेंगे तो यहाँ से कोडी की सारी सेटिंग्स खुल जाती हैं। और ये सेम की सेम अगर आपको सेटिंग्स आपकी ऐप पे यहाँ मतलब सेटिंग्स में जाए बिना खोलनी है तो आपको जाना है अपनी टीवी में एप्लीकेशन में, और जहाँ पे भी आपकी Kodi TV application दिख रही है बस वहाँ पे चले जाना है। और उसके बाद आपके रिमोट में जो सिलेक्ट बटन है उसको थोड़ी देर प्रेस करके रखना है। रिमोट में आपको सिलेक्ट बटन कुछ इस तरीके की दिखेगी जो कि आपके डायरेक्शन बटन के सेंटर में होती है, या आपके रिमोट में जो भी सिलेक्ट बटन है उसको आप एक दो सेकंड के लिए प्रेस करके रखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। अब इसमें दोस्तों आपको नीचे की तरफ जो ऑप्शन दिख रहा है ना इन्फॉर्मेशन वाला, इन्फो के नाम से, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इन्फो पे क्लिक करेंगे ना, इसके बाद आपके पास कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएंगे साइड में। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे नीचे की तरफ में आपको कुछ ऑप्शंस देखेंगे, जैसे यहाँ पे क्लियर कैश है और यहाँ पे क्लियर डेटा है और क्लियर डिफ़ॉल्ट है। आप चाहें तो इन दोनों को बारी-बारी से क्लियर कर दें या आप डायरेक्टली क्लियर डिफ़ॉल्ट पे यहाँ पे क्लिक करके और ओके कर दें। जैसे ही आप यहाँ पे क्लियर डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद में आपको क्लियर कैश कर देना है और उसके बाद में ऊपर की तरफ ये क्लियर डेटा कर देना है। इन तीनों चीज़ को आपको क्लियर कर देना है। जैसे ही आप इनको सबको क्लियर कर देंगे तो आपका जो कोडी एप्लीकेशन है या आपकी स्मार्ट android tv में डला हुआ कोई भी एप्लीकेशन हो जिसको आपको फिर से इंस्टॉल करना है या बिल्कुल उसको नए तरीके से यूज़ करना है, आपने कुछ सेटिंग्स गड़बड़ कर दी हैं, तो आप इस तरीके से उसको फैक्ट्री डिफ़ॉल्ट मतलब कि बिल्कुल रीसेट कर सकते हैं। और उसके बाद आपको फिर से, जैसे कि आप देखिए नई ऐप को आप जैसे इंस्टॉल करते हैं उसके बाद जब ओपन करते हैं तो चाहे वो कोडी हो या कोई भी एप्लीकेशन हो, तो शुरू से आपको सारे ऑप्शंस ये पूछेगा फिर से अलाउ करने के लिए ये सारी चीज़ें, और आप बिना अनइंस्टॉल किए किसी भी एप्लीकेशन को इस तरीके से रीसेट कर सकते हैं अपनी स्मार्ट android TV में।